आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो आज का हमारा क्वेश्चन है, do all bodies produce sound? क्या सारी बॉडीज साउंड प्रोड्यूस करती हैं? तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए पहली चीज़ हमें पता होनी चाहिए साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है। साउंड प्रोड्यूस करने के लिए हमें वाइब्रेशंस की नीड होती है, ठीक है, क्योंकि अगर वाइब्रेशंस ही नहीं होंगी तो साउंड प्रोड्यूस नहीं हो सकता। तो पहला क्वेश्चन कि क्या सारी बॉडी साउंड प्रोड्यूस कर सकती हैं? यस, सारी बॉडी साउंड प्रोड्यूस कर सकती हैं बाय वाइब्रेटिंग, ठीक है। वाइब्रेटिंग बेसिकली है क्या? Vibrating is nothing but some kind of to and fro motion, है ना। एक टू एंड फ्रो मोशन होता है, मतलब आगे पीछे आगे पीछे वाला मोशन होता है, और ये मोशन तो कोई भी बॉडी कर सकती है। और अगर कोई बॉडी वाइब्रेशंस के अंदर जा रही है, टू एंड फ्रो मोशन कर रही है, तो वो साउंड तो पक्का प्रोड्यूस करेगी। अब आप बोलोगे भाई अगर आप अपना हाथ, अपने हाथ को भी ऐसे आगे पीछे हिलाते हो तो हमें साउंड सुनाई नहीं देता, है ना। पर आप तो बोल रहे हो कि सारी बॉडी साउंड प्रोड्यूस कर रही है, तो क्या आपके हाथ से भी साउंड निकल रहा है? तो एक्चुअली येस, आपके हाथ से, आपके हाथ से साउंड निकल रहा है, पर वो आपकी कानों को ऑडिबल नहीं है। वो इसीलिए क्योंकि हमारे कान इसको सुन सिर्फ तब सकते हैं जब वो 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज की रेंज का होता है। जब आप नॉर्मली अपने हाथ को वेव करते हो तो उसमें जो वाइब्रेशन है, obviously to and fro motion हो रहा है, पर उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो बहुत कम होती है, और इसीलिए 20 हर्ट्ज से कम की फ्रीक्वेंसी होने के कारण हमारे कान उसको डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। पर साउंड प्रोड्यूस होता है, ठीक है। सेकेंडली, अगला क्वेश्चन आपके दिमाग में ये आ सकता है कि भाई अगर साउंड हर चीज़ से प्रोड्यूस हो रहा है तो हमें स्पेस से साउंड क्यों नहीं सुनाई देता, ठीक है। स्पेस के अंदर हमें साउंड सुनाई नहीं देता। Astronauts can not talk on the moon directly. क्यों नहीं बात कर पाते वो लोग? क्योंकि साउंड अगेन साउंड वहां प्रोड्यूस हो रहा है पर साउंड प्रोपगेट नहीं कर पाता। साउंड कैन नॉट प्रोपगेट, क्योंकि साउंड को प्रोपगेट करने के लिए क्या चाहिए? एक मीडियम चाहिए, ठीक है। और जब तक साउंड को कोई मीडियम नहीं मिलेगा वो प्रोपगेट नहीं कर सकता। तो इससे हमें समझ में आता है साउंड प्रोड्यूस तो वहां भी हो रहा होगा, ठीक है, पर वहां से साउंड हम तक पहुंचेगा कैसे? उन वाइब्रेशंस को हम तक पहुंचने के लिए कोई मीडियम तो चाहिए हमारे कानों तक पहुंचने के लिए। तो यहाँ पे कोई मीडियम नहीं है, ठीक है, नो मीडियम, और यही रीज़न है कि वो प्रोपगेट नहीं कर पाते, और प्रोपगेट नहीं करेंगे तो हमें सुनाई नहीं देंगे, लेकिन प्रोड्यूस तो हो रहे हैं। तो इसके साथ हमारा एक क्वेश्चन हो जाता है कंप्लीट। आई होप सबको समझ भी आ गया होगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।